Hello students, today we are going to learn about round of Round of means किसी भी नमबर को इसके nearest 10 में estimate करना या nearest 100 में estimate करना या nearest 1000 में estimate करना तो जैसे for example जो 23 है वो 20 और 30 दोनों में किसमें आएगा तो कौन सा उसका nearest 10 है वह में वो देखना है ठीक है तो इसके लिए एक rule है जैसे आपने क्या देखना है जो one space का digit है जब हम 10 को गर रहे हैं तो उसका one space का digit देखना है अगर वो 0, 1, 2, 3, 4, 5 से छोटा है इन में से कोई भी एक number है तो फिर हम क्या करेंगे जैसे ये जो 23 है इसमें 3, 5 से छोटा है तो इसको हम लिखेंगे 20 ठीक है और अगर ये nearest जो number है sorry ये जो one space पे number है अगर ये 5 से बड़ा है या 5 है या अगर ये 5, 6, 7, 8 या 9 इन में से कोई भी एक है तो फिर हम 46 को यहाँ पे हम अब 50 लिखेंगे हम क्या करेंगे जो हमारा one space है वहाँ पे तो 0 ही आएगा बट 10 space वाले number में one increase कर देंगे ठीक है अगर हमारा one space वाला number जो जिसको हम round off कर रहे हैं उसके 7 वाला number अगर 5 से चूटा है तो हम इसको directly इसके साथ 0 लगा के लिख देंगे और अगर ये number उसके 7 वाला number 5 से बड़ा है या 5 है तो हम इसमें one plus करके फिर इसको round off करेंगे जैसे 72 है तो 7 को round off करना है हमने यानि इसको या 70 लिखना है या 80 तो ये depend करता है इसके पिछले वाले number पे जैसे यहाँ पे अब ये 2 है तो ये 5 से चोटा है तो इसको हम round off करेंगे 70 में जैसे 65 तो 65 को हमने round off करना है या 60 में या 70 में याने इसके आसपास वारे दो 10 में तो ये 5 जो है वो हमारा 5 ये हमने बुला था कि 5, 6, 7, 8, 9 तो इसको हम 70 में round off करेंगे क्योंकि ये जो हमारा 10th place वारा नंबर है वो 5 है ठीक है 5 से छोटा हो तो फिर हम इसमें 1 प्लस नहीं करेंगे इसको as it is 60 लिख देते अब यहां देखिए 80 ये already rounded off ही है ये जो 0 है already ये इसी लाइन में आता है जहां पे हमें 1 प्लस नहीं करना इधर कुछ भी प्लस नहीं करना है directly 0 लिख देंगे और यहां पे 1 प्लस करेंगे अगर इन में से कोई भी एक नंबर है तो इसका तो 80 का 80 ही आ जाएगा next है हमारा 91 अब 9 के साथ होला नंबर 5 से छोटा है तो इसको हम 90 लिखेंगे otherwise अगर ये 5 से बड़ा होता तो फिर ये 100 होता यानि ये दो नंबर के 79 ये दो नंबर के बीच में आ रहा है 70 और 80 तो अब ये 5 से बड़ा है इसलिए अब इसको हम 80 लिखेंगे इसका 0 और इसमें 1 प्लस कर देंगे तो ये हमारा बन गया 80 सेम वे में nearest 100 वाले नंबर अब nearest 100 में हमें देखना है 100 वाला नंबर हमारा ये 1s प्लेस है ये 10s है और ये 100s है तो इसको round off करना है हमने हर जगा पे 100s प्लेस को तो अब हमने इसके साथ वाला नंबर देखना है पिछला नहीं देखना 1s वाला नहीं देखना तो 1 के साथ वाला नंबर 5 से छोटता है तो हम क्या करेंगे 1 का 1 ही रहेगा और इन दोनों की जगा पे 0 लिख देंग इसमें हमें 200 और 300 के बीच देखना है कि ये किसके पास में है तो ये जो 2 के पीछे 5 है तो जब भी हमारा 5 या 5 से बड़ा नंबर हो साथ वाला round off करते टाइम पे तो फिर हम उसको 1 प्लस करके लिखेंगे तो 2 में 1 प्लस कर दिया और इन दोनों की जगा पे 0 लिख दिया ठ 300 के ज़्यादा पास में है 200 से ज़्यादा ठीक है 472 अब ये दो नंबर के बीच में आता है 400 और 500 तो इसको round off करने के लिए हमें देखना है कि ये किसके पास है तो 4 के साथ वाला नंबर 5 से बड़ा है तो ये 500 के ज़्यादा पास है तो 4 में 1 प्लस किया हमने 5 बन गया और ये वाले दोनों 0 इट मींज ये वाला नंबर 500 के ज़्यादा पास है 580 तो ये आएगा 500 और 600 के बीच में तो 5 के साथ वाला 8 है इट मींज इसमें 1 प्लस कर दिया हमने तो ये बन गया हमारा 600 सेम वे में 607 तो ये हमारा 600 और 700 के बीच में आता है ये वाला नंबर तो इसके साथ वला नमबर 0 है यानि 5 से छोड़ता तो ये हमारा 600 के पास में आएगा nearest 100 इसका 600 है 841 ये नमबर 800 और 900 के बीच में आता है तो इसके साथ वला 5 से छोड़ता है तो ये 800 के nearest है 965 ये आता है 900 और 1000 के बीच में ठीक है तो 9 के साथ वाला 6 है, यानि 5 से बड़ा, तो यहां भी हमारा आएगा 1000, same way में हमारे ये numbers बन गए, इसको हमने करना है nearest 1000 में, same rule है यहां पे, अब हमें 1000 place और उसके साथ वाली देखनी है, तो हमें इसको round off करना है और पीछे वाले सारे 0, तो अभी हमें देखना है कि 2346, 2000 और 3000 के बीच में तो आ रहा है, पर किसके ज़्यादा पास है, 2000 के ज़्यादा पास है, या 3000 के ज़्यादा पास है, उसके लिए फिर हम वही देखेंगे, यही वाला rule, अगर इसके साथ वाला number 5 या उससे बड़ा है, तो फिर हम इसमें 1 plus करेंगे, अगर यह उसे चोटा है, तो 1 plus नहीं करेंगे, तो इसमें यह चोटा है, तो हम नहीं plus करें, सरफ 2 लिख दिया यहाँ इसका, और इन दिनों को 0 लिख दिया, ठीक है, सेम वे में हमारा यह वाला, 5693, इसमें 1 plus हो जाएगा, क्योंकि 6 5 से बड़ा है, तो इसका हमारा nearest आएगा, 6000, 7201, तो 7 के साथ वाला नमबर 5 से चोटा है, सो यह पूरे का आएगा, 7,000, 6,850, 6 के पास वाला नमबर 5 से बड़ा है, तो इसका बनेगा 7,000, 6 में 1 plus कर देंगे, हम जब यह 5 से बड़ा है, तो, 7 वाला नमबर जब 5 से बड़ा है, तो it is 7,000, ठीक है, अब 9,320, तो 9 के पास वाला नमबर 5 से चो पूटा है, तो इसमें 1 plus नहीं होगा, तो इसका आजाएगा हमारा 9,000, नेक्स्ट है, 8,500, तो 8 के साथ वाला नमबर 5 है, तो इसके लिए इसमें 1 plus हो जाएगा, तो this is 9,000, बलास वाला देखते है, 3,732, 3 के साथ वाला नमबर 5 से बड़ा है, तो इसलिए 3 में 1 plus हो 4,000, I hope आपको ये समझ में आगया कि कैसे हम किसी भी गिवन नमबर को nearest 10, nearest 100 या nearest 1000 में लिखेंगे,